हेलो स्टूडेंट, आज हम CLASS 11th के पहले lesson the portrait of a lady के क्वेश्चन आंसर के सेकंड पार्ट के बारे में जो है डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन आंसर जो है ये पार्ट सेकंड है, आप इसे ध्यान से सुने और समझने का प्रयास करें। ठीक, तो चलिए देखते हैं हमारा, हमारा जो है पहला प्रश्न। The author's grandmother was a religious person. What are the different ways in which we come to know that? What are the different ways in which we come to know that? ठीक है, लेखक की दादी धार्मिक स्त्री थी, वे कौन सी विभिन्न बातें हैं जि-, जिसे हमें जो है उस बात की जानकारी मिलती है, यानी धार्मिकता के बारे में हमें पता चलता है दादी के, उसके बारे में हमें बात करना है। यानी ऐसी कौन सी उनकी हरकतें थी या कौन से ऐसे कार्य थे जिनसे हमें उनके धार्मिक महिला होने के प्रमाण मिलते हैं। ठीक, उत्तर है the author's grandmother was undoubtedly a religious lady. लेखक की दादी निसंदेह एक धार्मिक महिला थी। She would always tell the beads of her rosary. वह हमेशा माला फेरती रहती थी या माला जपती रहती थी। And her lips constantly moved in an inaudible prayer. और उनके होंठ लगातार अश्रवणीय प्रार्थना बोलते रहते थे, यानी उनके मुंह से जो है ना सुनने वाली आवाज़ निकलती रहती थी, यानी वह मूक भाषा में अपने होंठ को हिलाती रहती थी। She went to temple daily when she was in the village. जब वे गांव में थीं तो वे प्रतिदिन मंदिर जाया करती थीं। She also read scriptures. She also read scriptures. She was upset when she come to know that there was no teaching about God and scriptures in her grandson's school. वह धार्मिक पुस्तकें भी पढ़ती थीं और जब उन्हें पता लगा या पता चला, she was upset when she come to know, came to know that there was no teaching about God and scriptures in her grandson, grandson's school. जब उन्हें पता चला कि उनके पोते के स्कूल में, यानी जो शहर में स्कूल था, उसमें भगवान और धार्मिक पुस्तकों के बारे में शिक्षा नहीं दी जाती थी, तो वे परेशान हो गई थी। ठीक है, फिर हमारा, हमारा जो है अगला प्रश्न है, Would you agree that the author's grandmother was a person strong in character? If yes, give instances that show this.
लेखक और दादी, मतलब लेखक की दादी जो है एक चरित्रवान, दृढ़ चरित्रवान स्त्री थी। लेखक की दादी एक दृढ़ चरित्रवान स्त्री थी। इस बात को स्पष्ट और प्रदर्शित करने के लिए जो है आप एक उदाहरण दीजिए। तो आंसर है, the author's grandmother was strong in character. लेखक की दादी एक दृढ़ चरित्र वाली महिला थी। She had her own convictions which she rigorously followed. उनके अपने विचार थे, कन्विक्शंस मतलब विचार और रिगोरसली मतलब मजबूती से, उनके अपने विचार थे जिसका उन्होंने मजबूती से पालन किया। She took good care of the author in the village. जब वे गांव में थीं तो उन्होंने लेखक की अच्छी देखभाल की थी। She loved him very much. वह लेखक से बहुत प्यार करती थी। But when she came to know that things were not going her way, लेकिन जब उन्हें इस बात का पता चला कि जो भी घटनाएं थीं उनके अनुसार नहीं घटित हो रही थीं, यानी जो भी बात हो रही थी उनके अनुसार जो है सारे काम नहीं हो रहे थे, she accepted it without making any fuss. तो उन्होंने बिना किसी, अ, उन्होंने जो है बिना किसी बात के, ठीक है, बिना किसी मतलब, अ, विरोध के उसे स्वीकार किया और ना ही स्वीकार किया बल्कि एकदम शांत और संयत भी रही। फ्यूज मतलब शांत रही, ठीक। एबव ऑल, और इन सब के ऊपर यानी और सर्वोपरि, she accepted her death as calmly. उन्होंने अपने मृत्यु को ही उतने, अपने मृत्यु को ही भी उन्होंने उतनी ही शांत भाव से स्वीकार किया, as she had been accepting other changes taking place around. ठीक है, उतने ही शांत भाव से स्वीकार किया अपने मृत्यु को जितने कि वे अपने आसपास घटित होने वाली घटनाओं को स्वीकार कर रही थी। ठीक है, आगे देखते हैं अगला प्रश्न हमारा तीसरा जो इम्पोर्टेंट होने वाला है। Have you know someone like the author's grandmother? Do you feel the same sense of loss with regard to someone whom you have loved and lost? ठीक है, क्या आप लेखक की दादी जैसा किसी को जानते हैं? क्या आप वही भावना महसूस करते हैं? Do you feel the same sense of loss, क्या आप जो है वही भावना महसूस करते हैं regard to someone whom you have loved and lost, जिससे आप जो है प्यार करते थे और खोने के बाद जो भावना लेखक महसूस करता है वही आप भावना महसूस करते थे।
आंसर है yes this story reminds me of my grandfather. उत्तर है हाँ, यह कहानी मुझे मेरी, मेरे दादाजी की याद दिलाती है। He was very old but without stoop. वह बहुत बूढ़े थे परंतु झुके नहीं थे, यानी वह झुककर नहीं चल रहे थे, और जबकि दादी माँ, लेखक की दादी जो है थोड़ा सा झुककर चल रही थी। He did not like telling beads और रिसाइटिंग प्रेयर्स। वह, वह जो है माला नहीं जपते थे तथा भजन गाना पसंद नहीं करते थे। My grandfather and I used to spend most of the time together. मैं और मेरे दादाजी अपना अधिकतर समय साथ में बिताते थे। He would tell us some inspiring stories. वह हमें कुछ जो है प्रेरणादायक कहानियाँ सुनाया करते थे, यानी कुछ हमको प्रेरणादायक कहानियाँ वह सुनाया करते थे दादाजी। He knew how to, how to read and write. वह पढ़ना लिखना जानते थे। And he led a perfect happy life. और उन्होंने अपना जीवन जो है खुशी के साथ जिया था, ठीक, प्रसन्नता के साथ जिया था। He used to tell us the story of King Harishchandra and Shravan Kumar and Mahatma Gandhi. वह हमें हमारे बचपन में हरिश्चंद्र की कहानियाँ, श्रवण कुमार की कहानियाँ और महात्मा गांधी की कहानियाँ भी सुनाया करते थे। He never wanted anyone to do anything for him. उन्होंने कभी किसी को जो है उनके लिए काम करने के लिए नहीं कहा, यानी वह कभी किसी से अपने लिए कुछ नहीं करवाना चाहते थे। He was self reliant and self satisfying. वह आत्मनिर्भर एवं आत्मसंतुष्ट थे। He would make me रे he would make me read Shri Ramcharit Manas. उन्होंने जो है यानी वह मुझसे रामचरित मानस सुना करते थे, उनको अच्छा लगता था रामचरित मानस का पाठ, वो जो है मुझसे सुना करते थे। He was in fact a karmayogi who believed in hard work. वास्तव में वह जो है कर्मयोगी थे, एक कर्मयोगी थे, वास्तव में एक कर्मयोगी थे, सचमुच कर्मयोगी थे जो मेहनत में विश्वास करते थे, कठिन परिश्रम में विश्वास करते थे। When I was 19 years old, he after a brief illness left for his heavenly abode. जब मैं 19 वर्ष का था तो जब मैं 19 वर्ष का था तो थोड़ी सी बीमारी के बाद वे स्वर्ग सिधार गए। We still miss him not because he was our grandfather. हम उन्हें अब भी इसलिए नहीं याद करते हैं कि वे हमारा, हमारे दादाजी थे, बल्कि इसलिए याद करते हैं because he was so pure and unsullied that anyone like to emulate him.
इसलिए हम उन्हें, मतलब उन्हें हम <clears throat> इसलिए नहीं याद करते कि वे हमारे दादाजी थे, परंतु इसलिए, वरन इसलिए याद करते हैं कि वे इतने पवित्र, ठीक है, प्योर, पवित्र, अनसूल्ड, निष्कलंक थे कि उनके जैसा कोई भी बनना चाहेगा। Like to emulate, emulate him, यानी उनके समान कोई भी बनना चाहेगा। तो ये हमारा इम्पोर्टेंट जो है प्रश्न था जो कि टॉकिंग अबाउट द टेक्स्ट से था। चलिए आगे देखते हैं क्या है। तो थिंकिंग अबाउट लैंग्वेज है, ठीक है, भाषा की समझ दी है। तो इसमें जो है आपके पास चार प्रश्न हैं। पहला प्रश्न है, which language do you think the author and his grandmother used while talking to each others. आप क्या सोचते हैं कि लेखक और उसकी दादी माँ अपनी बातचीत के दौरान किस भाषा का प्रयोग करते थे? क्या आप जानते हैं कि वे दोनों आपस में कौन सी लैंग्वेज, कौन सी भाषा का प्रयोग करते थे? तो उत्तर है, Khushwant Singh was a Punjabi पुत्र, as he is is sure to speak to his grandmother in Punjabi. Khushwant Singh Punjab का रहने वाला था, यानी खुशवंत सिंह पंजाब के रहने वाले थे और पंजाब के पुत्र थे, ठीक है, पुत्र थे। और जैसा कि जानते हैं कि पंजाबी जो है, यानी पंजाब के रहने वाले पंजाबी में बात करते हैं, तो निश्चित रूप से लेखक यानी खुशवंत सिंह अपनी दादी से पंजाबी भाषा में बात करते रहे होंगे। फिर अगला प्रश्न है, which language do you use to talk to elderly relatives in your family. ठीक है, अगला प्रश्न है कि अपने परिवार में आप अपने बड़ों के साथ किस भाषा में बातचीत करते हैं, यानी कौन बा, बातचीत में किस भाषा का प्रयोग करते हैं। Which language do you use to talk to elderly relatives in your family. आप अपने परिवार में अपने बड़ों से, ठीक है, अपने बड़ों बड़ों से बातचीत करने के लिए कौन सी भाषा का प्रयोग करते हैं। तो उत्तर है, I use Hindi while talking to elderly relatives in my family. बातचीत के दौरान परिवार में मैं <clears throat> बातचीत के दौरान, ठीक है, परिवार में मैं अपने संबंधियों से बातचीत के दौरान हिंदी भाषा का प्रयोग करता हूँ। फिर अगला प्रश्न है, how would you say a dilia a dilapidated drum. आप जो है एक डायलापिडेटेड ड्रम को क्या कहकर पुकारेंगे। I would say, मैं कहूँगा फटी पुरानी ढोलक, फटी पुरानी ढोलक कहूँगा। फिर अगला प्रश्न है, can you think of a song or a poem in your language that talks of homecoming.
क्या आप जो है एक कविता या एक सॉन्ग, गीत अपनी भाषा में क्रिएट या बता सकते हैं जो जिसका मतलब हो होम कमिंग यानी घर वापसी, ठीक है, घर वापसी से संबंधित हो। क्या आप अपनी भाषा में किसी गीत, किसी एक गीत या एक कविता के बारे में सोचते हैं जो घर वापसी से संबंधित हो? तो स्टूडेंट यहाँ पे दिया है आप अपनी भाषा में सोच सकते हैं, तो अपनी भाषा में आप जो है इस एक प्रकार के कविता को या एक प्रकार के गीत को अपनी कॉपी में लिखेंगे, ठीक है। लेकिन हमने यहाँ पोएम की चार लाइनें क्रिएट की हैं, ठीक है, चार लाइनें जो है कंपोज की हैं जो होम कमिंग से ही संबंधित हैं, लेकिन ये ENGLISH में है, ठीक। लिखा है your memo brings you, your memo brings you, तुम्हारी जब याद आती है तो तुम्हें लेकर आती है, यानी तुम्हारी जब याद आती है, ठीक है, तो हम अपनी जो है दादा की याद में, दादाजी की याद में ये कविता लिखे हुए हैं, जिस, जिसमें से चार लाइन है। तो योर मेमो ब्रिंग्स यू, तुम्हारी जब याद आती है तो तुम्हें लेकर आती है। व्हेन वी थिंक यू, और जब हम तुम्हारे बारे में सोचते हैं तो यह सोचते हैं why are you so far, तो आप या तुम इतने दूर क्यों गए, तुम इतने दूर क्यों हो या दूर क्यों गए। कम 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 अगेन यू, यानी दोबारा वापस आओ, दोबारा वापस आओ और वापस ही आ जाओ, ठीक है। तो दादाजी को खोने के बाद जो है उनकी कमी महसूस हुई, और उनकी कमी महसूस जब हुई थी तो उसी समय जो है, चूँकि ENGLISH लिटरेचर का स्टूडेंट होने के नाते मैंने ये पोएम कंपोज करी थी जिसकी चार लाइन आपके लिए जो है ये प्रस्तुत है। तो इसी तरह से आप अपनी भाषा में यानी हिंदी भाषा में कोई कविता या कोई गीत आप लिखेंगे अपनी कॉपी में जो किससे संबंधित होगी, आपकी अपनी लैंग्वेज से संबंधित होगी और घर, घर वापसी से संबंधित हो, जिसमें जो है घर वापसी के बारे में यानी घर वापस लौट कर आने के बारे में वर्णन किया गया हो। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। और <clears throat> दूसरी बात कि इस पोएम में आप देख रहे हैं, मतलब इस जो है सीरीज़ में आप देख रहे होंगे कहीं पर कैपिटल लेटर में पूरा क्वेश्चन लिखा गया है, तो आप प्लीज़ कैपिटल लेटर में मत लिखिएगा, ठीक है। सेंटेंस का पहला अक्षर ही कैपिटल लेटर में होना चाहिए, बाकी सब स्मॉल लेटर में रहेंगे, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो ये जो है हमारा सेकंड पार्ट था, आप याद भी करेंगे इसको, ठीक है। ओके, धन्यवाद। और ले आ, जो है वीडियो को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर, कर दीजिए, ताकि जितनी भी आ, जो है यूज़फुल वीडियो आपको मिले, ठीक है, वह नोटिफिकेशन के द्वारा आपको अवश्य मिल जाए। ओके, धन्यवाद।